असलाम नेकों, चेप्र नमेर 23 हम इस वीडियो में करेंगे, जो पहला टॉपिक चेप्र नमेर 23 का है, हमारे पास हो है, फ्रॉम् दे वनी सप्लाइ बैक तो दे बैलन्स ओपेमेंट्स, इस टॉपिक में हम यह देखेंगे कि क्योंकि हम अभी इस चेप्टर में ओवराल फिक् अजता हैं तो इसकी क्या इंपलिकेशन्स बैलन्स ओपेमेंट्स और एक्चेंज रवी इन तो अगर ऑफिशल क्योंकि जब फिक्स एक्चेंज रेत होता है तो फिक्स एक्चेंज रेत की का मतलब यह है, कि Central Bank ने एक जो भी एक्चेंज रेत चल रहा है वो उस एक्चेंज रेट से आगे पीछे नहीं जाना चाहता है यानि जो भी सेट किया वह है सेंट्रल बैंक ने एक्षेंज जैसे एक डॉलर को उसने 130 रुपीज के एकवल जो है वह सेट किया वह है अगर किसी भी शॉक की वजह से उसका एक्षेंज रेट ऊपर मतलब उसके एक्षेंज रेट प्रेशर आएगा कि वह इंक्रीज या डिक्रीज हो जाए तो थू ओफिशल रिजर्फ फाइनसिंग के उसको दुबारा से जो है वह अपनी प्रीवियस लेबल पे सेट कर देगा अचा अब यह जो हम केस कर रहे हैं इसमें केस ही है कि कंट्री जो है हमने जो केस स्टार्ट किया है हमने इसको स्टार्ट किया है बैलन्स ओपेमेंट सर्पलस से के ओवर ओल बैलन्स ओपेमेंट में सर्पलस है ठीक है हमने इस अजम्शन के साथ ये केस स्टार्ट किया है कि बैलन्स ओपेमेंट में सर्पलस है अब सर्पलस जब होता है बैलन्स ओपेमेंट जब मतलब क्या होता है कि हम हमारी जो रुपीज की डिमांद है वो बहुत जादा है यानि बैलन्स ओपियून का सब्स का मतलब क्या है कि रुपीज की डिमांड हमारी अपनी करंसी की डिमांड जादा है और जो फॉरेंड करंसी है उसकी सप्लाइ जादा है यानि हर कोई अपनी ज इस प्रेशर को खत्म करने के लिए क्योंकर नहीं होने देना। Central Bank ने Central Bank ने जो जहां जिस पॉइंट पे एक्सचेंज रेट को फिक्स किया है उसे उसी पॉइंट पे एक्सचेंज रेट को रखना है तो Central Bank क्या करेगा चुबके बैलस ओपेमेंट सप्लस है और इसकी रीजन मैंने बता दिये कि रुपीज की दिमांड जाता है तो Central Bank थूफिशल रिजर्फ फानेंसिंग जो जितनी भी डिमांड है एक्स्ट्रा मनी रुपीज की वो सप्लाइ कर देगा और जो जितनी सप्लाइ है फॉरें रिजर्फ की वो उनको वापिस ले लेगा तो क्या हुआ इन अदर वर्ट्स की जब उसने जितनी भी डिमांड थी रुपीज की उन्हें सप्लाइ कर दिया तो एकॉनिमी में मनी सप्लाइ इंक्रीज हो गई ठीक है अब इस मनी सप्लाइ के इंक्रीज होने से बैलनस और पेमिन पे क्या एफेक्ट पड़ेगा हमने इस केस में यह देखना है सबसे पहले कि जैसी ही उसने मनी सप्लाइ को इंक्रीज किया सेंट्रल बैंक ने तो जो कमर्शल बैंक थे उनके पास रिजर्फ आ गए तो अब जब जब आल की सप्लाइन का चाहेंगी तो जोन की सप्लाइ इंक्रीज होते ही interest rate decrease हो जागा यह बहुत common सी चीज़ है कि जब supply of loan increase हो जाता है तो interest rate क्या होता है decrease हो जाता है ठीक है तो interest rate क्या हुआ decrease हो गया अब जब interest rate decrease हो गया तो interest rate के decrease होने के दो impact है at least in the short run इसके balance of payment पे जो है वो कुछ impact बढ़ते है एक impact पढ़ता है through financial account और बाकी कुछ impact पढ़ते है through current account सबसे पहले चुँकि हमने नहीं पर देखा कि money supply के increase होने से interest rate decrease हो गया है तो interest rate decrease होने से capital account या financial account पे क्या effect पढ़ेगा जब interest rate increase हुआ तो अब sorry decrease हुआ तो हमारा interest rate foreign interest rate के मुकाबले में cheaper हो गया है तो हमारा interest rate जो है हमारा return जो है वो unattractive हो गया है foreigners के लिए हमारे assets unattractive हो गया है foreigners के लिए तो यहां से हमारी country से capital outflow होगा क्योंकि foreign interest rate relative domestic interest rate जादा हो गया है तो उनके assets attractive हो गाए तो यहां से भी सब capital investment करेंगे बाहर, ठीक है तो capital outflow होगा, capital outflow होने की वज़ा से जो capital account है, वो deficit में चला जाएगा, second जिसकी वज़ा से of course balance of payment deficit में जाएगा, लेकिन ये जो है, ये short trend effect है, ये short trend effect क्यों है, क्योंकि देखें capital outflow जब हो रहा होता है na financial अभी capital outflow हो रहा है, यान से सब लोग बाहर investment कर रहे हैं, जिसकी वज़ा से capital account deficit में जा रहा है, लेकिन जब जैसे उन्होंने बाहर bonds में investment करी, shares में investment करी, बाहर की companies के shares पर चेस किये, bond पर चेस किये, लेकिन जब बाहर बान्ड मिचूर हो जाएगे, तो वो उसमें से iron करके, वापस अपनी country में लेकर आए, तो capital account deficit जो है, वो automatically खुद बाखुद खताम हो जाएगा, तो यह जो interest rate का change है, यह short run में होता है, और short run capital account deficit में होगा, अगर तो वो long run में, वो deficit खुद बाखुद खुद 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 हो जाएगा, तो यह जो effect आ रहा है, through financial account, यह short run effect है, second effect आता है, वो through current account आता है, current account के थो है, वो हमारे पास दो effect आता है, सबसे first यह आता है, कि money supply की increase होने की वज़ा से, अगर real income increase हो गई, अब real income कैसे increase होगी, कि जब money supply increase होती है, तो लोगों के पास जादा पैसा आता है, वो जादा से जादा से जादा जो है, वो spending करना चाहते है, मुक्तलिफ चीज़ों क्योंकि अभी supply अपनी जगा पर है, prices increase हो गई, तो prices acts as an invisible hand, it's a signal, तो यह signal जो है, वो producers को जाएगा, producers को पता चलेगा, कि हमारी products की prices increase हो गई है, इसका मतलब यह है, कि हमारे goods की demand increase हो गई है, जैसे ही signal producers को पहुचेगा, producers अपने production को increase कर देंगे, अब यहाँ दो impact आता है, अगर economy full employment level पे नहीं है, full employment से पीछे है, यानि वो full employment output प्रोड्यूस नहीं कर रही, जितना potentially वो produce कर सकती है, वो उतना produce नहीं कर रही, अगर हम यह case अजियूम कर रहे हैं, तो इस case को अजियूम करते वे क्या होगा, कि जब producers को पता चलेगा, कि उनकी demand increase हो गई है, तो वो अ जब डिमार्ड इंक्रीज जब वो अपनी production को increase करेंगे, तो real production increase होगी, जिसकी वज़े से real income increase हो जाएगी, अफ़कोर्स जब production increase होती है, तो फिर लेबर्स और सब के पास, ओनर्स के पास, वो income आ जाती है, तो real income increase हो जाएगी, अब इस real income के increase होने से क्या होगा, कि हमें पत imported goods and services की भी demand को increase कर देते हैं, तो अब इस real income के increase होने से impact क्या हैगा, कि import demand increase हो जाएगी, तो domestic goods and services की demand to increase होगी, लेकिन साथ ही साथ import demand increase हो जाएगी, और जब import demand increase होगी, तो of course, import और export का जो difference है, जिसकी जो हम इसको net export लेते हैं, वो net export negative होगा, जिसकी वज़े से current account balance deficit में चला जाएगा, second impact आता है, कि for example, assume करें कि economy full employment पर थी, ठीक है, economy full employment level पर थी, यहनी, वो potentially अपने सारे जो factors of production उसको potentially अपने full level पर जो है, वो utilize करके production कर रही थी, तो अब जब money supply की increase होने के वाद से, जो लोग है, वो अपने goods and services की demand increase करेंगे, जिससे prices increase हो जाएगी, और इन प्रा prices की increase होने की वज़े से, जो producers के पास signal जाएगा, कि हमारे goods की demand increase हो गई है, लेकिन supply increase नहीं हो सकती, इस case में, क्यूंकि पहले से ही, full employment पर जो है, वो production हो रही है, तो further production increase नहीं हो सकती, जिसकी वज़े से, क्या होगा, सिफ demand increase होगी, supply अपनी चगह पर रही और price level increase हो जाएग और आपको पता है, कि जब price level increase होता है, तो country जो है, वो अपनी goods and services की international market में, competitiveness जो है, वो lose कर देता है, जब prices increase होती है, तो इसका मतलब यह होता है, कि हमारे goods and services की prices increase हो गई है, वो expensive हो गई है international market में, तो जब वो expensive हो जाएगे, तो दूसरे countries हम से जो है, वो import करेंगे, यानि हमारी export decrease हो जाएगी, और जब हमारी export decrease होगी, तो net export decrease हो जाएगा, और इस process के through भी current account जो है, वो deficit में चला जाएगा, तो overall हमने देखा कि interest rate decrease होने का, जो financial account पे effect पढ़ रहा है, वो भी negative effect है, उससे financial account deficit में जा रहा है, और balance of payment deficit हो रहा है, in the short run, और current account पे जो हमने दो cases देख जिससे import demand increase हो रही है और एक price level के increase होने के through, जिससे export जो है, वो decrease हो रही है, और दोनों के through, जो है, वो net export negative हो रही है, जिसकी वज़े से current account deficit में जा रहा है, तो interest rate decrease होने की वज़े से financial account में भी deficit होगा, current account में भी deficit होगा, और overall balance of payment जो है, वो deficit में चले जाएगी, वर्स कंडि process जो है, वो इस graph में जो है, वो define हो रहा है, कि economy जो है, वो पहले balance of payment surplus में ता, उस surplus को eliminate करने के लिए, क्योंकि exchange rate पे pressure आ रहा था, उस balance of payment surplus का, central bank ने money supply increase कर दी, जैसे ही उसने money supply increase करी, interest rate decrease हो गया, क्यों interest rate decrease हो इसका process भी मैंने बता दी है, क्योंकि money supply increase होने की वज़े से commercial bank क पस reserve जादा आ गए थे और वो अब जादा से जादा land करना चाह रहे थे, जब supply of loan increase हो गई, तो interest rate decrease हो गया, ठीक है, अब इस interest rate decrease होने का एक impact क्या आ रहा था, कि capital outflow हो रहा था, ठीक है, हमारे assets unattractive हो गया थे, foreigners के लिए, capital flow out हो रहा था, जिसकी वज़ा से financial account जो है, वो deficit मे जा रहा था, second impact क्या रहा था, कि interest rate drop होने की वज़ह से, investment और consumption जो है, यह increase हो रही थी, क्योंकि cost of borrowing decrease हो गई थी, तो यह real spending, production और income जो है, वो economy की increase हो रही थी, overall, जिसकी वज़ह से, price level increase हो रहा था, और इस price level के increase होने की वज़ह से, demand increase हो गई थी, supply अपनी जगह पे थी, prices increase ह जऑ गई, इस prices ने, overall, current account की balance को deficit में किया, और, कहां से, capital account deficit में जा रहा है, यहां से, current account deficit में जा रहा है, overall balance of payment, जो है वो deficit में चला गया, तो देखे हैं, हमने start कहां से किया था, balance of payment surplus से, और fixed exchange rate के through, इस तरहा का process होगा, कि in the end, balance of payment, जो है, deficit में जला गया, तो ये surplus deficit में जो है वो वो ट्रांस पर हो गया तो खुद बाखुच जो है वो इफेक्ट जो है वो बैलस ऑफ पेमेंट का इलिमिनेट हो जाएगा इन फिक्स एक्चेंजेड विकाज ऑफ ऑफिशल रिजर्फ फाइनसिंग अच्छा इसी को अगर हमें ग्राफ के थू देखें हमें ग्राफ ट ग्राफ के थू जो है वो समझेंगे ठीक है तो यह कौन सा केस है कि जिसमें बैलस ऑफ पेमेंट होई सर्प्लस पे था और इस सर्प्लस की वज़े से कंट्री जो है वो ओफिशल रिजर्फ फाइनसिंग करेगी और जब ओफिशल रिजर्फ फाइनसिंग करेगी तो आटोमेटिकली जो है वोई डैपिसिट जो यहां पर अपने तीनों मार्केट को जो है वो टुगेधर कमबाइन कर रहे हैं एक हमारी गुड मार्केट है जिसको हम आई-स कर्फ से शो कर रहे होते हैं एक हमारी मनी मार्केट है जिसको हम एलम से शो कर रहे होते हैं और एक हमारी जो है वो बैलन्स ओपेमेंट लाइन या एफी लाइन है यानि फॉर्रन एक्सचेंज लाइन है और इसको मैं डिफाइन कर चुकी हूं कि दुम्हें दुबारा एक बार बता रही हूं कि जो हमारी एफी लाइन है या बैलन्स ओपेमेंट लाइन है वो भी Capital Mobility जो है वो perfect तो नहीं है पर elastic है यानि interest rate के change जरा से change होने की वज़ा से capital बहुत जादा में जो है वो mobile हो रहा है एक जगह से दूसरी जगह शिप्ट हो रहा है जिसकी वज़ा से capital account में surplus create हो रहा है बहुत जादा यानि जरा सा interest rate के change जो है वो capital account में बहुत जादा surplus create कर रहा है इस case जब हम यह case ले रहे होता है capital mobility का which is near to perfect capital mobility तो हमारा जो balance of payment curve है वो LM curve के मुकाबले में flat बन रहा होता है ठीक है like this अच्छा अब यहाँ पर एक चीज है कि यहाँ पर हम assumption यह ले रहे हैं चुक्छे हमें हमने यह बात देखी रही है कि अगर IS LM की intersection balance of payment line से नीचे हो तो यह आपको शो कर रही होती है कि जो balance of payment है वो deficit में है यानि IS LM की intersection अगर balance of payment line से नीचे होगी तो deficit शो कर रही होगी अगर IS LM की intersection balance of payment line से उपर होगी तो यह FE line से उपर होगी तो वो surplus शो कर रही होगी ठीक है लेकिन यहाँ तो क्या है यह तीनों एक फल है लेकिन हम ही क्या करना है हमें इस graph को यहां से start नहीं करना हमें equilibrium से start नहीं करना हमें यह assumption लेनी है for example कि हमारा जो असल जो LM कव है वो यह था यह है economy यहां से जो है वो start हुई है क्यों यह आपको LM कव यह आपका previous LM कव और यह आपका previous IES कव इसकी intersection कहा हो रही है balance of payment line से उपर हो रही है ठीक है यहाँ पे interest rate है 0.07 यह point A है और output है 100 यह वो ही case है जो हमने अभी पीछे समझा है कि economy start हुई है balance of payment surplus से balance of payment surplus में और यह surplus कैसे शो हो रहा है हमें कि balance of payment line से उपर ISLM की intersection हो रही है ठीक है अब जब balance of payment surplus में है तो हमने क्या दिखा था कि surplus का मतलब क्या है कि rupees हमारी currency की demand जो है वो बहुत ज़ादा है और for example dollars की supply जाद है exchange rate पर क्या pressure है हमारी currency क्या है कि rupees जो है वो appreciate हो यह pressure है कि rupees की value increase हो appreciate हो और simultaneously exchange rate decrease हो क्योंकि इन दोनों का अपस में reciprocal relationship है ठीक है तो pressure क्या है exchange rate पर क्या हो decrease हो जबके हम कौन सा case कर रहे है fixed exchange rate का जिसमें economy जिसमें central bank को exchange rate उसी level पर रखना है जिस level उसने fix किया है इस pressure को जो exchange rate पर आ रहा है eliminate करने के लिए pressure किस वज़े से आ रहा है क्योंकि rupees की demand economy में जादा हो गई है और dollar की supply या किसी भी foreign exchange reserve की supply increase हो गई है इस pressure को eliminate करने के लिए central bank क्या करेगा वो जितनी भी extra demand है rupees की वो supply कर देगा market में economy में और जितनी भी extra supply है foreign exchange reserve की उसको वापिस ले लेगा तो जितनी भी extra demand है जब वो supply करेगा rupees की supply करेगा economy में तो क्या होगा इस official reserve financing की वज़े से क्या होगा money supply increase हो जाएगी economy में ठीक है और जैसी ही money supply increase होगी हमारा LM curve shift होगा और LM curve shift होगे हम इस point पे आ जाएगे point E पे जहां आपका interest rate जो है वो decrease हो जाएगा क्योंकि money supply increase होगी है तो interest rate decrease होगा और output जो है वो increase हो जाएगा देखिए वही वाली condition है उसके बाद क्या हुआ पहले surplus में थी ठीक है उसके बाद जब official reserve financing की through money supply increase होगी तो interest rate decrease होगा अब recall करें मैंने क्या बताया तक interest rate decrease होने की वज़ासे capital outflow होगा जिसमें जिसकी वज़ासे आप in the short run financial account पे lose करेंगे financial account deficit में जाएगा और output के increase होने की वज़ासे दो effect आएगे एक price level increase होगा और दूसरा क्या होगा के output और income के increase होने की वज़ासे हम import demand increase कर देंगे जब क्योंकि हमारी net export किसकी एकवल है export minus import ठीक है तो दो impact क्या आ रहे है current account के first impact अगर full employment पे है economy तो output के यह output तो increase होगा नहीं सिर्फ demand increase होगी interest rate decrease होने की वज़ासे हम अपनी investment demand और consumption demand को increase कर देते हैं जिसकी वज़ासे aggregate demand increase हो जाती है लेकर अगर economy अपने full employment लेवल पर है तो supply ज़रा सी भी increase नहीं होगी जिसकी वज़ासे prices increase हो जाएंगी और prices जब increase होंगी तो हम international market में हमारी goods की competitiveness जो है वो खताम हो जाएगी और हमसे जो है लोग export जो है वो कम करेंगे यानि import कम करेंगे और हमारी export demand decrease हो जाएगी और overall net export decrease हो जो हैगा second impact क्या है कि for example economy अपने full employment लेवल पर नहीं थी तो output increase होने की वज़ा से या income increase होने की वज़ा से लोगोंने ना सिर्व domestic goods की demand increase करी बलके import demand भी increase कर दी जब उन्होंने import demand increase करी तो import demand increase हो यह negative term increase हो रही है overall net export decrease हो गया तो दोनों सूर्तों में net export decrease हो रहा है जिसकी वज़ा से current account जो है वो deficit में जा रहा है तो बताना यह था कि interest rate decrease होने क्योंसे current account में भी deficit हो रहा है, capital account में भी deficit हो रहा है और balance of payment deficit में जा रहा है, तो balance of payment पहले surplus में था और official visa financing की थूँ जब आपने money supply increase करी तो वो deficit surplus convert होके क्या हुआ, वो एक sets of condition हो गई, sets of adjustment हो गया कि वो surplus का size खुद बखुद reduce हो गया through automatic adjustment, ठीक है, अच्छा, अब हम हमें एक चीज़ पता चल गई कि in the surplus situation, जब balance of payment surplus होती है तो central bank क्या करता है, fixed exchange rate system में, वो money through official visa financing money supply को increase कर देता है इस money supply के increase होने की वज़से interest rate decrease होता है, ठीक है, और जब ये interest rate decrease हो जाता है तो इस interest rate के decrease होने से external balance तो जो है, वो adjust हो जाता है, ठीक है, लेकिन इस domestic money supply के increase होने के जब interest rate decrease होता है, तो prices हमने देखा था कि increase हो रही है और prices increase होने की वज़से inflation increase हो रही है, तो मैं एक चीज़ यहाँ पर add करना चाहती हूं कि जरूरी नहीं है, अगर हमारी economy external balance में हो, external balance तो मतलब कह है, current account, capital account जो के balance और payment से हमें पता लग रहा होता है, क्या हमारा external balance है या नहीं है, capital account is equal to current account, or it is more than or less than, और या अगर अगर आपको external balance जो है, external balance है तो जरूरी नहीं है कि आपका internal balance में हो, यानि external balance और internal balance जरूरी नहीं है कि एक दूसरे के एक वालो, इसका क्या मतलब है, कि देखें, हमने यहां पर क्या देखा कि balance of payment surplus में था, ठीक है, जिसकी वज़ से economy में exchange rate decrease होने का pressure था, central bank ने money supply increase करी, interest rate decrease हो गया, ठीक है, इस interest rate के decrease होने की वज़ से हमने देखा था, जो surplus था, वो खुद बखुद, इसका size रिडियूस हो गया, ठीक है, और जब रिडियूस हो गया, तो इसका मतलब कि बैलन्स ओप पेमेंट करीब है के वो zero हो जाए, ठीक है, यानि balance हो जाए, तो हमारे external balance हो गया, लेकिन internal balance, हमारी internal imbalance create हो जाएगा, क्यों? क्योंकि interest rate decrease होने की वज़ से हमने देखा कि consumption और investment increase हो रही है, जिसकी वज़ से aggregate demand increase हो रही है, और price level increase हो रहा है, जब price level increase होगा, तो economy में जो है, वो inflation हो जाएगी, तो इस inflation का मतलब क्या है, कि external balance तो हो गया है, लेकिन internal जो है, वो balance नहीं हो रहा है, क्योंकि internally जो है, वो inflation increase हो रही है, तो of course, economy internal balance पे नहीं है, second condition, अगर balance of payment deficit से हम स्टार्ट करें इस condition को, deficit का मतलब क्या है, कि रुपीज की demand, हर कोई रुपीज की supply कर रहा है, पिलकुल opposite condition, ह अगर कोई रुपीज को supply करना चाह रहा है, और डॉलर की demand कर रहा है, इस केस में क्या रुपीज पे क्या pressure होगा, कि वो depreciate हो, और exchange rate increase हो जाए, इस pressure को eliminate करने के लिए, central bank official reserve financing करेगा, इसमें वो क्या करेगा, जितने भी लोग रुपीज की supply कर रहा है, उने वापिस ले ठीक है, money supply decrease हो जाएगी, और money supply जब decrease होती है, मैं पता है, interest rate increase हो जाता है, अब यहां क्या condition होगी, interest rate increase होने की वज़ा से, पहले balance of payment deficit था, अब interest rate increase होने की वज़ से, एक तो हमारे capital inflow होगा, दूसरा, इन ही जो हमने current account में, हमने देखा था कि current account पे दो तरह से impact पढ़ रहा इंटरनेशनल मार्केट में, हमारी competitiveness जो है, वो इंक्रीज हो जाएगी, हमारी goods cheaper हो गए, लोग हमसे अपनी export demand जो हो इंक्रीज कर देंगे, अपनी import demand increase कर देंगे, हमारी export increase हो जाएगी, second, real income के decrease होने की वज़े से, import demand decrease हो जाएगी, और हमारा net export इस प्रोसेस के त्रू बी जाएगा, वो surplus में हो जाएगा, लेकिन internal balance, external तो balance हो गया, इस condition में लेकिन क्या internal balance हो नहीं, internal balance क्यों नहीं हुआ, क्योंकि interest rate increase होने की वज़े से, cost of borrowing increase हो गई है, तो investment भी decrease हो जाएगी, consumption भी decrease हो जाएगी, और aggregate demand decrease हो जाएगी, अगर economy full employment level पे नहीं है, तो इसका मताब है, aggregate demand increase होने की वज़े, prices decrease होई, और अब जब producers को पता चला कि हमारी prices decrease हो गई है, यानि हमारी goods की demand decrease हो गई है, तो वो production को कम कर देंगे, ठीक है, production जैसी ही उन्होंने कम करी, cut down करी, तो जो extra laborers थे, उनके पास उन्होंने कुछ को जो है, वो fire कर दिया, क्योंकि अब उनको उसकी imbalance through unemployment, इस case में क्या होगा, unemployment जो है, वो increase हो जाएगी, तो क्या हुआ, के, it's not, it's not possible के, may be that external balance is not consistent with internal balance, जरूरी नहीं है, कि अगर external economy balance पे हो, तो internal भी balance पे हो, क्या किसी कभी-कभी internal balance होता है, तो external balance पे हो, इस नहीं होता हो, कभी external balance होता है, economy में, तो internally economy imbalance होती है,